नमस्कार स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप्स हिंदी में खुन साफ होता है और नक्सिर में भी लाब होता है चार से पांच मुनक का लेकर उनके बीज निकाले अब उन्हें तवे में भून ले और उसमें काली मिर्च का चुरन मिला दे उन्हें कुछ तेर तक चूस कर चबा ले इसे खासी में लाब मिलता है बच्चे अगर बिस्तर म करें लाब जरूर होगा पुराने बुखार के बाद जब भूख लगनी बंद हो जाए तो दस से बारा मुनक का भून कर सेधा नमक और काली मिर्च मिला कर खाने से भूख वड़ती है यदि किसी को कब्स या कॉंस्ट्रिपेशन की समस्या है तो शाम की शमें दस मुनका को कर इस मुनका को खा लें और उपर से गरम पानी या दूद्ध पी लें इससे बहुत ही ज्यादा लाग होगा इस परियोग से अगर किसी को दस दोने लगे तो मुनका लेना बंद कर दें मुनका के सेवन से कमजोरी मिर्चाती है और शरीर पुस्ट होता है मुनका में आयरन क कि मात्रा दीख होने के कारण ये खून के लाल करणों को बढ़ाता है और रंग गोरा भी करता है मुनका चार से पांच मुनका पाने में भिगो कर खाने से चक्कर आने बंद हो जाते हैं तो दोस्तों यह थे मुनके के कुछ ऐसे फायदे जिसे आप अगर रेगुलर करते है तो आपको कई तरह की स्वास्तलाव मिल सकते हैं उमेद करते हूं दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसे परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी चैनल हेल्थ टीफ सिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आओंगी रोजाना नए नए घरे लूप च सब्सक्राइब को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके